लोगों को उपनी सरलता का भी एहंकार हो जाता सद्गुनों का एहंकार सबसे बड़ा दुर्गुन है और वह एहंकार हमारे सद्गुनों का ही भक्षन कर लेता है जिससे वो पैदा होता है उसी को भो खा जाता है इसलिए एहंकार से बचें भगवान की वर सद्गुरू की शरण में रहें ये बहुत आवश्या है वरना सारे सद्गुन मिलकर के बहुत बड़े एहनकार को जनम देंगे जो की बहुत बड़ा दुरुकुन है